पैसे चले जाएंगे न अगर आप भी इंवेस्टमेंट करने से पहले यही सोचते हैं तो यह वीडियो आपकी सोच को चुटकियों में बदल देगी कहीं भी इंवेस्ट करने से पहले आपने यह अक्सर सुना होगा इंवेस्टमेंट्स आर सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क यानि निवेश बाजार जो खिमो के अधीन है और इसी डर से शायद आपने कई बार अपने गतम पीछे कर लिये होंगे कि ना बाबना यह शेयर बाजार मेरे बस की बात नहीं तो अब स्क्रीन पर आप यह जो वीडियो देख रहे हैं इस पर ज़रा गौर फरमाईए आमतोर पर जब भी आप किसी ओटो में बैठते होंगे तो नजारा कुछ और होता है यो कोई ओटो वाले भाईया इसे लापटोप लेकर ओटो तो नहीं चलाते ध्यान दीजिए कि लापटोप की स्क्रीन पर शेयर मार्केट के चार्ट, बैंक, निफ्टी और संसेक्स इंडेक्स के साथ स्टॉक्स की डीटेल्स भी है ये ओटो वाले भाईया कौन है, इनकी सवारी कहां चलती है ट्रेडिंग और इनका कनेक्शन कैसे बैठा आईए एक एक करके इस शांदार कहाने के पन्ने पलटते हैं ये कहाने मुंबाई के पवाई की है ओटो वाले भाईया का नाम है विशाल पैकराउ सवारी ना होने पर विशाल अपने रिक्षे में बैठते हैं, लापटोप आउन करते हैं और फिर शुरू होता है शेयर बाजार में निवेश का सिलसिला, इन्होंने केवल बारवी तक की ही पढ़ाई की है पर स्टॉक बाजार में इनकी पकड़ किसी एक्सपोर्ट से कम नहीं लोकल एटीन से बात करते हुए विशाल बताते हैं कि पहले ये कुरियर कमपनी में काम क्या करते थे जब बड़े-बड़े ओफिसेज में विशाल पार्टसल देने जाते तो वहाँ लोगों से सुना करते भाई आज तो इस शेयर में लॉस हो गया बाज फिर क्या था विशाल ने खुद भी ट्रेडिंग की दुनिया में कदम रखा वो भी सिर्फ 10,000 रुपए के साथ जब विशाल से लॉस के बारे में पूचा गया तो उन्होंने बताया कि पिछले तीन साल में उन्होंने सिर्फ से 12,000 रुपए का ही मुकसान जिला है अब आपके मान में ये सवाल घूम रहा होगा कि भाई शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट के बाद प्रॉफिट कितना हुआ तो आईए ये सीधा विशाल से जानते हैं अब आपको एक खास बात और बता देते हैं ये जो हमारे रिक्षे वाले भाईया हैं विशाल ये काफ़ी फेमस है इंस्टाग्राम पर इनके असी हजार से जादा फॉलवर्स हैं इनका यूजर नेम है ट्रीडर अंडर्सकोर रिक्षा वाला ओर्टो रिक्षा चिलाने के दौरान कई बार इन्हें अपने फॉलवर भी मिल जाते हैं फिर क्या बातचीत होती है आईए ये शीदे विशाल से जानते हैं वहारा कम्यूनिकेशन ना बहुत अच्या बन जाता हुआ है कि वहारे क्या बन करने के लिए बहुत से बाते हैं बता दें इन्वेस्ट करने के लिए डीमाट अकाउंट होना ज़रूरी होता है CDSL यानि Central Depository Service और NSDL यानि National Security Depository के डेटा के अकॉर्डिंग देश में टोटल डीमाट अकाउंट 16.2 करो से भी जादा है पिछले साल की कंपारेजन में ये 34.66% बढ़े हैं इसकी बहुत सी बज़ा है जैसे एप्रेल 2024 में अब अच्छा खासा इंक्रीज देखा गया, जून में IPO अच्छे प्रीमियम पर लिस्ट हुई, जून में साथ कंपनियों की IPO से कुल 3,000 करोर का कलेक्शन हुआ, इसके चलते Equity Mutual Fund में भी इन्वेस्टमेंट भड़ी है फिर अब आप ज़रा ये सोचिए कि अगर एक आटो रिक्षा चलाने वाला शक्स भी शेयर बाजार में निवेश कर सकता है तो आप क्यूं नहीं, फ्यूचर सेक्योर करने के लिए शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट एक अच्छा उप्शन है, लॉंग टाइम इन्वेस से आपको अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं, हालाकि समझदारी से निवेश करना बेहद जरूरी है, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियोस के लिए देखते नहीं, लोकलेटी